कहते हैं विकास व विनाश एक ही सिक्के के दो पहलू है। जहाँ विकास है, वहीं विनाश भी है। इसका साइकिल 50 से 70 वर्ष होगा। विकास व विनाश के बीच है पर्यावरण। अगर विकास से जल या वायु प्रदूषण फैलता है तो ऐसे विकास से विनाश होता है। इसका काल मात्र 10 से 15 वर्ष होगा। हमारा जिला कृषि प्रधान है। farrukhabad कोई औद्योगिक नगर तो है नहीं। यहाँ की केवल दो ही समस्याएँ हैं, एक ट्रैफिक, दूसरी बरसात में पानी भरावन। अब शहर को आप चाहें जितना खूबसूरत बना लें, जब तक ये दो समस्याएँ समाप्त नहीं होंगी शहर जहाँ का तहां रहेगा। सुना है गैस व सीवर पाइपलाइन भी डाली जानी है। ये काम अगर बाद में होगा तो एक बार और बर्बादी के लिए तैयार हो जाएँ। सन चौंसठ से आज तक सड़कें मेरे देखते देखते सड़कें चार से पाँच फीट ऊंची हो चुकी है, जिसकी वजह से रोड पर घरों में पानी घुसने लगा है। शायद सरकार के संज्ञान में ये बात नहीं है। farrukhabad में शहर के चारों ओर तलैयां थी जो कब्जा ली गईं। आज उन सब पर कॉलोनियां व होटल खड़े कर दिए गए हैं। ये वो गड्ढे थे जो नालियों या बरसात के पानी से जमीन रिचार्ज होती थी। आज स्थिति बिल्कुल पलट गई है। शहर का जो स्लोप गड्ढों की तरफ था आज वो शहर की ओर है। नतीजतन शहर की गलियों में मोटरसाइकिल डुबाव पानी भर जाता है। सरकार ने इसका कभी संज्ञान नहीं लिया। अभी जो नई सड़क बनेगी वो भी कम से कम नौ इंच और ऊंची हो जाएगी। अगर मास्टर प्लान में इस त्रुटि का निवारण नहीं हुआ तो ये मास्टर प्लान बेकार हो जाएगा। क्या इस मास्टर प्लान में चौक से चारों ओर सड़कों पर पार्किंग की व्यवस्था होगी? क्या गंगा में नाले गिरने से रोकने हेतु वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जाएगा? अभी बीजेपी के किसी पदाधिकारी ने बयान दिया था कि अतिक्रमण की कार्यवाही के बाद शहर खूबसूरत बना दिया जाएगा। असल में ऊपर बताई समस्याओं के निवारण के बिना शहर खूबसूरत नहीं हो सकता। अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब कर दें व साथ में लगी घंटी अवश्य दबाएँ।